सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और साथ में ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि कोई भी वीडियो मिस ना। हेलो फ्रेंड, मैं हूं आपका MedicalDost और मेरे इस MedicalDost चैनल में आप सब लोगों का एक बार से फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में RedmecAlfaCapsul के बारे में बात करेंगे कि क्या है ये कैप्सूल, किस तरह से इसको यूज़ करना है, साथ में इसके क्या हमें बेनिफिट मिलता है और ये किस कंपनी द्वारा बनाया जाता है, जानेंगे सब कुछ इस वीडियो में। इसलिए इस वीडियो में शुरू से अंत तक बने रहें। साथ ही अगर आपने इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ एक लाइक कर दें। तो चलिए वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। जैसे कि स्क्रीन पे आपको एक रेड कलर का कागज़ का कॉटन दिख रहा है जिसमें RedmecAlfaCapsul है, जो कि जो कि अस्ट्रा आइडियल लेटेड कंपनी द्वारा इस प्रोडक्ट को बनाया जाता है और ये एक बहुत ही बेहतरीन ताकत का कैप्सूल है जो कि आपको कुछ इस तरह के स्ट्रिप में देखने को मिलता है और 10 कैप्सूल का एक स्ट्रिप होता है जिसकी प्राइस आपको एक सौ उनतीस रुपये देनी पड़ती है। और कैप्सूल जो है सॉफ्ट जेल कैप्सूल के लुक में आता है और इसमें डाले गए कंपोजिशन पे भी नज़र डाल लें तो देखिए इसमें आपको मिलता है each soft gelatin capsule contains methyl cobalamin, इसमें 1500 एमसीजी डाला गया है। दूसरा जो साल्ट है अल्फा लिपिक एसिड जो कि 100 एमजी डाला गया है। विटामिन बी सिक्स इसमें 3 एमजी डाला गया है। साथ में इसमें फोलिक एसिड भी एक दशमलव पाँच एम जी डाला गया है। यानी कि इन साल्टों को डालकर इस बेहतरीन RedmecAlfaCapsul को बनाया गया है। तो चलिए जानते हैं जल्दी से इसके यूजेस के बारे में। देखिए ये उन लोगों के लिए बहुत ही खास है जो लोग कमजोरी से परेशान हैं, यानी कि उन्हें बार-बार चक्कर आता है, बहुत ही सुस्ती मालूम देती है, किसी भी काम करने में मन नहीं लगता, उनके लिए बहुत ही बेहतरीन कैप्सूल है। साथ में जिनके नसों में कोई प्रॉब्लम होती है, जैसे कि नसों में ब्लड सर्कुलेशन अच्छी तरह से ना होना, हाथ पैर में झंझनाहट होना, साथ में हाथ पैरों में टास लगना या फिर हाथ पैरों में दर्द होना, तो इन तरह की समस्याओं को भी बहुत ही शानदार तरीके से ये ठीक करती है। साथ में ये जिन लोगों को गठिया की शिकायत होती है या फिर, अ, उनमें भी अच्छा काम करता है। ये एक सुपर कैप्सूल है जो कि ताकत देने के साथ-साथ हमारे बॉडी में तरह-तरह की समस्याओं को भी दूर करने में काफ़ी मदद करता है।
साथ में जिनको भूख अच्छी नहीं लगती, सेहत दिन ब दिन बिगड़ रहा है, वो लोग भी इस कैप्सूल का इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ में जिन लोगों को हीमोग्लोबिन की कमी है, यानी कि ब्लड जो है काफ़ी कम हो गया है, उनके ब्लड को भी बढ़ाने में काम करता है, क्योंकि इसमें फोलिक एसिड डाला गया है जो कि रेड ब्लड सेल्स को मेंटेन करता है। तो चलिए जान लेते हैं इस REDMECAlfaCapsul को किस तरह से यूज करना है। तो देखिए, ये एडल्ट के लिए आता है, यानी कि बड़े लोगों में इसका इस्तेमाल होता है। बड़े लोगों में इसका जो डोज है, एक कैप्सूल नाइट में दूध या पानी से आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके लेने के बाद आपके बॉडी में बहुत ही स्टेमिना आ जाती है, बहुत ही आपको ताकत मालूम देता है। साथ में चक्कर जैसी समस्या भी आपकी दूर हो जाती है। साथ में अगर आपके ब्लड प्रेशर लो होने की वजह से चक्कर आता है तो इन तरह की समस्याओं को भी ये दूर करता है। तो ये था RedmecAlfaCapsul के बारे में सब कुछ। अगर आपके मन में कोई भी डाउट हो इस कैप्सूल को लेकर तो प्लीज़ आप हमें कमेंट कर सकते हैं हमारे कमेंट बॉक्स में आके। वीडियो को लाइक कर दें, इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।